Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Harjeet Kaur. हम कर रहे हैं Indian Economy by Ramesh Singh और इसमें हमारा Ch.5 Planning in India चल रहा है, जिसमें आज हम करेंगे a Critical Evaluation of Planning. तो Critical Evaluation की अगर हम बात करें तो अब कोई भी चीज़ अगर आती है, कोई भी नई चीज़ हम लॉन्च करते हैं तो उसका criticism तो होता ही है। तो सेम प्लानिंग के साथ भी हुआ, जब प्लानिंग कंट्री में नया नया कॉन्सेप्ट लेकर आए प्लानिंग का, तो उस टाइम पे प्लानिंग के का बहुत सारा criticism भी होना तभी से शुरू हो गया था। अब जो criticism होता है ना, criticism का फ़ायदा भी होता है, हमेशा नुकसान ही नहीं होता। Criticism का फ़ायदा क्या होता है, criticism से हमें अपने सिस्टम में खामियां क्या है वो पता चल जाता है। अब जब प्लानिंग का criticism हुआ तो हमें पता चल गया कि प्लानिंग में कौन-कौन सी शॉर्टकमिंग्स है। तो अब पहले क्या था, पहले जो हमारी गवर्नमेंट थी उन्होंने अब इस चीज़ को भी नोटिस करा कि अब जो क्रिटिक्स है, जो एक्सपर्ट्स है, जो क्रिटिसाइज कर रहे हैं हमारे प्लानिंग के प्रोसेस को, तो उन्होंने अब हमारे प्लानिंग में जो शॉर्टकमिंग्स निकाली थी तो गवर्नमेंट ने उन सब शॉर्टकमिंग्स को देखा, उनको नोट किया। अब जो पहले की सरकारें थी उन्होंने सिर्फ उनको नोट किया क्योंकि उस टाइम पे वो ज़्यादा कोई स्टेप ले नहीं पाए उन चीज़ों पे। लेकिन जो criticism है वो तो आज की डेट में भी होता है और आज की डेट में जो हमारी गवर्नमेंट है वो criticism को देखती है कि कौन-कौन सी कहाँ कहाँ पे हमारा जो प्लानिंग का प्रोसेस है उसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है और साथ ही साथ उस पर स्टेप भी लिया जा रहा है, उसको दूर करने की कोशिश करी जाती है कि अगर हमारे प्लानिंग के प्रोसेस में कहीं पे कहीं कोई गलती है, कोई खामी आ रही है तो उसको दूर करने की भी कोशिश करी जाती है। जैसे कि सबसे फर्स्ट पॉइंट आता है criticism का, lack of perspective in planning. Expert के अकॉर्डिंग जो हमारा इंडिया में इकोनॉमिक प्लानिंग चल रही है उसमें पर्सपेक्टिव एलिमेंट नहीं है। पर्सपेक्टिव होना बहुत ज़रूरी है। जो प्लानिंग हम कर रहे हैं उस प्लानिंग का कोई ना कोई व्यू पॉइंट तो होना चाहिए ना। तो इंडिया में इन्होंने बोला कि जो प्लानिंग हो रही है उसका कोई भी पर्सपेक्टिव नहीं है। जो पर्सपेक्टिव होता है, पर्सपेक्टिव के बेसिकली दो एलिमेंट्स होते हैं। कौन-कौन से? एक तो ये बोल रहे हैं कि जो प्लानिंग है वो एवेल्युएशन बेस्ड होनी चाहिए, कि इंडिया में जो प्लानिंग है वो एवेल्युएशन बेस्ड नहीं है। अगर देखा जाए तो सच में नहीं थी उस टाइम पे, कोई वैल्यूएशन होती ही नहीं थी पिछले प्लान की। जो नेक्स्ट वाला प्लान होता था वो ऐसे ही वो सेट कर देते थे, पीछे वाले प्लान को इवैल्यूएट कभी किया ही नहीं गया था स्टार्टिंग में। सेकेंडली क्या इन्होंने बोला, सेकंड एलिमेंट है लॉन्ग टर्म गोल्स होने चाहिए और लॉन्ग टर्म गोल्स के बीच में शॉर्ट टर्म गोल्स भी होने चाहिए। जैसे कि अगर कोई हमने टारगेट सेट किया है आने वाले 20 साल का कि हम आने वाले 20 साल में हम अब हमारी कंट्री में ये वाला इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करेंगे या सड़कें बनवा देंगे या कुछ भी करेंगे, तो उसके बीच में शॉर्ट टर्म गोल्स होने चाहिए कि हम 5 साल में इतना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे, फिर नेक्स्ट वाले 5 इयर्स में यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएंगे, तो उसमें शॉर्ट टर्म गोल्स भी होने चाहिए along with long term goals. अगर हम इंडियन कॉन्टेक्स्ट की बात करें तो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में एवेल्युएशन नाम की स्टार्टिंग में कोई भी चीज़ नहीं थी। बिना एवेल्युएशन के हम नेक्स्ट वाला प्लान शुरू कर लेते थे। पीछे वाले प्लान में क्या हुआ क्या नहीं हुआ उस पर कोई भी एवेल्युएशन होती ही नहीं थी, उस पर कोई विचार चर्चा होती ही नहीं थी, हम उसको देखते भी नहीं थे, इवन कि उसके टारगेट्स फुलफिल हुए नहीं हुए, कितने हुए कितने नहीं हुए, तो उस पर इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था। हाँ ठीक है, हमने फोर परसेंट का टारगेट रखा था, थ्री परसेंट ग्रोथ हो गई, ठीक है, it's okay, तो हम नेक्स्ट वाले प्लान पे आगे मूव ऑन हो जाते थे। इसके रीज़न क्या थे, हम एवेल्युएट करते नहीं थे तो क्यों नहीं करते थे, इसके रीज़न क्या थे? इसका फर्स्ट रीज़न था लैक ऑफ नोडल बॉडी। हमारे पास कोई नोडल बॉडी नहीं थी जो डाटा कलेक्ट करती नेशनल लेवल पे। अब एवेल्युएशन करने के लिए डाटा होना चाहिए ना, तो डाटा कलेक्ट करने के लिए एक बॉडी होनी चाहिए और हमारे पास ऐसी कोई बॉडी थी नहीं उस टाइम पे जो नेशनल लेवल पे डाटा कलेक्ट कर सके। सेकेंडली, जो हमारा पॉलिटिकल सिस्टम था वो फेडरल पॉलिटिकल सिस्टम था। अब फेडरल पॉलिटिकल सिस्टम के चलते हुए क्या होता था, जो प्लानिंग का काम होता था वो सेंट्रल लेवल पे होता था। सेंटर में बंदे बैठकर प्लान बनाते थे, जो भी गवर्निंग बॉडी होती थी प्लानिंग कमीशन की वो बैठकर प्लान बनाती थी, और प्लान इंप्लीमेंट कहाँ पर होते थे, स्टेट्स पे होते थे। तो अब डाटा कलेक्ट कहाँ से करना था, स्टेट स्टेट्स से करना था। अब स्टेट डाटा कलेक्ट करके देगी तभी सेंटर तक पहुंचेगा, तभी तो उसकी इवैल्यूएशन होगी ना। तो अब स्टेट पे डिपेंडेंट थे प्रॉपरली वो डाटा कलेक्ट करने के लिए, जिसके चलते हुए डाटा की स्पीडियर डिलीवरी पॉसिबल थी ही नहीं उस टाइम पे। फिर उसके बाद 2000 में जो नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन था उसकी रिकमेंडेशन आई। उस टाइम पे नेशनल स्टैटिस्टिकल कमीशन के चेयरमैन थे सी रंगराजन। तो उस टाइम पे उन्होंने एक रिकमेंडेशन दी कि अब सेंट्रल लेवल पे एक नोडल बॉडी बनाई जाएगी फॉर डाटा कलेक्शन, ठीक है, प्रॉपर नेशनल लेवल पे बॉडी बनेगी, इंडिया लेवल पे बॉडी बनेगी, सो that कि जो फेडरल हर्डल्स है उसको हम कट कर सकें। और दूसरा क्या है, कंप्यूटराइजेशन ऑलरेडी उस टाइम पे हो चुकी थी, तो कंप्यूटराइजेशन होगी तो जो डाटा डिलीवरी है वो भी थोड़ी स्पीडियर हो जाएगी। तो फॉर द टाइम बीइंग इन्होंने बोला कि जो प्लान्स लॉन्च होंगे वो प्रोजेक्टेड डाटा के बेसिस पे लॉन्च करेंगे। प्रोजेक्टेड डाटा होता है जो लेटेस्ट डाटा है, जो उनके पास अभी का लेटेस्ट डाटा है, उस डाटा के बेसिस पे हम आगे आने वाले प्लान्स को हम आगे लॉन्च करेंगे। लेकिन अब ये सारी डिस्कशन तो उन सब उन्होंने कर ली कि जो भी इंडियन प्लानिंग होएगी अब से वो इवैल्यूएशन बेस्ड होएगी, हम क्वार्टरली रिव्यू करेंगे डाटा का, परफॉर्मेंस बजटिंग होएगी, ये सब चीज़ उन्होंने बोली। अब स्टार्टिंग में जो प्लान्स बनते थे ना वो उसके लॉन्ग टर्म गोल्स होते थे। लॉन्ग टर्म गोल्स मतलब ट्वेंटी ईयर्स के लिए उसके गोल्स सेट किए जाते थे, और लॉन्ग टर्म गोल्स के साथ साथ कुछ शॉर्ट टर्म गोल्स होते थे, जैसे कि फाइव फाइव ईयर्स के भी बीच में गोल्स सेट किए जाते थे, टारगेट सेट किए जाते थे।
बट हुआ क्या, ओवर द टाइम क्या हुआ? अब अगर हम बात करें नाइनटीन एटीज़ की या नाइनटीन नाइन्टीज़ की, तो उस टाइम पे अगर हम सेंट्रल लेवल पे देखें तो पॉलिटिकल पार्टीज़ बहुत चेंज हो रही थी। मतलब कि पॉलिटिकल पार्टीज़ में इतनी ज़्यादा चेंज हो रही थी, पता ही नहीं था कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी टिकेगी कौन सी नहीं, पाँच साल वो पूरा कर भी पाएंगी या बीच में ही उनकी सरकार गिर जाएगी। मतलब सेंट्रल लेवल पे बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल अनसर्टेनिटीज़ आ गई थी। तो हमने अभी तक भी पढ़ा ही है, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में जनता गवर्नमेंट आ गई, उसके बाद नाइनटीन एटी में फिर से कांग्रेस पावर में आ गई। तो ऐसे जो पॉलिटिकल पार्टीज थी उस टाइम पे जल्दी जल्दी वो चेंज हो रही थी, तो जिसके चलते हुए अब लॉन्ग टर्म प्लान्स यहाँ पे करना पॉसिबल था ही नहीं। तो शॉर्ट टर्म प्लानिंग ही उस टाइम पे पॉसिबल हो पा रही थी। इवन कि उस टाइम पे तो फाइव ईयर प्लान्स बनाना भी मुश्किल हो गया था, बीच में एक एक साल के प्लान्स भी आने लग गए थे। तो ये वाले शॉर्टकमिंग्स को देखते हुए फिर जब टेंथ प्लान आया तो टेंथ प्लान के बाद फिर इन्होंने टेंथ प्लान के लिए कुछ लॉन्ग टर्म गोल्स सेट किए। लॉन्ग टर्म गोल्स के साथ साथ ही इन्होंने इलेवेंथ प्लान के भी मॉनिटरेबल टारगेट्स उस टाइम पे फिर इन्होंने सेट करने शुरू करे थे, राइट। फिर नेक्स्ट आता है failure in promoting a balanced growth and development. अब जो इंडियन प्लानिंग थी उस पर यह भी ब्लेम लगाया गया कि जो इंडियन प्लानिंग है वो रीजनली बैलेंस्ड ग्रोथ और डेवलपमेंट नहीं कर रही। इंडिया की जो प्लानिंग है वहाँ पे रीजनली जो ग्रोथ हो रही है या डेवलपमेंट हो रही है वो बैलेंस नहीं है। कोई सेक्टर है वो अच्छे से डेवलप हो रहा है, कोई सेक्टर है वो पीछे को जा रहा है। इवन के सेकंड प्लान में भी हमने देखा। अब जो फर्स्ट प्लान था, फर्स्ट प्लान में हमने फोकस किया इंडस्ट्री को, सेकंड प्लान पे हम शिफ्ट हो गए एग्रीकल्चर पे। तो हम कोई एक, हम बैलेंस्ड ग्रोथ नहीं कर रहे, हम दोनों सेक्टर्स को साथ में लेकर नहीं चल रहे। एक सेक्टर हमारा ग्रो कर रहा है, दूसरा सेक्टर पीछे रह जाता है। अगर दूसरा सेक्टर ग्रो कर रहा है तो पहले वाला पीछे रह जाता है। तो हमारी जो ग्रोथ है वो बैलेंस्ड नहीं हो रही। नेशनल लेवल पे जो इकोनॉमिक प्लानिंग होती है उसका मतलब ये होता है, जो नेशनल लेवल पे होती है तो उससे जो ग्रोथ होती है वो बैलेंस्ड ग्रोथ होती है। लेकिन इंडिया के केस में क्या हो रहा था, इंडिया के केस में उल्टा हो रहा था। अब जो बाकी कंट्रीज में जो नेशनल लेवल पे इकोनॉमिक प्लानिंग होती है वहां पे क्या होता था, वहां पे बैलेंस्ड ग्रोथ होती थी। जो इकोनॉमिक प्लानिंग नेशनल लेवल पे होती है वो बैलेंस्ड ग्रोथ को प्रमोट करती है, लेकिन इंडिया के केस में उल्टा हो रहा है। इंडिया के केस में क्या हो रहा है, इंडिया के केस में जो प्लानिंग हो रही है वो तो नेशनल लेवल पे हो रही है, जो सेंटर है वो बैठकर प्लान बना रहा है, लेकिन जो प्लानिंग इंप्लीमेंट होती है वो तो स्टेट्स में होती है ना। तो इसीलिए अब इंडिया में जो ग्रोथ है वो बैलेंस नहीं हो रही। इंडिया में क्या होता है, इंडिया में जो फंड्स एलोकेट, वैसे जो नॉर्मली फंड्स एलोकेट होने चाहिए वो सेक्टर वाइज होने चाहिए, जैसे प्राइमरी सेक्टर को, सेकेंडरी सेक्टर को, ऐसे सेक्टोरल बेसिस पे फंड्स एलोकेट होने चाहिए। बट इंडिया के केस में बहुत सारे पॉलिटिकल रीजंस हो जाते हैं, बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज हो जाती है, जिसके चलते हुए इंडिया में जो फंड्स दिए जाते हैं वो डायरेक्टली स्टेट्स को दिए जाते हैं। इंडिया के केस में फंड्स स्टेट्स को दे दिए जाते हैं, कोई सेक्टर वाइज हम फंड्स को एलोकेट नहीं करते।
इसीलिए अब इंडिया में अगर हम देखें तो थ्योरेटिकली अगर देखें, थ्योरेटिकली गवर्नमेंट को सब पता है कि काम कैसे सही होगा कैसे गलत होगा, अगर हम थ्योरी देखें। बट अगर हम प्रैक्टिकली देखें, प्रैक्टिकली बीच में पॉलिटिक्स आ जाती है। तो पॉलिटिक्स में अब पॉलिटिक्स जो प्लानिंग है, प्लानिंग को डोमिनेट कर रही है पॉलिटिकल पार्टी। अब आज की डेट में अगर हम बात कर लें, ठीक है, सेंट्रल लेवल पे किसी अलग पॉलिटिकल पार्टी है, स्टेट में अगर अलग पॉलिटिकल पार्टी होगी तो वो स्टेट की डेवलपमेंट अच्छे से नहीं होगी। इंडिया में जो प्लानिंग है वहाँ पे पॉलिटिक्स चलती है, अभी भी चलती है, पहले भी चलती थी, अभी भी चलती है। अब पॉलिटिकल जो पार्टीज है वो बहुत मेजर रोल प्ले कर रही है इंडिया में प्लानिंग में। अब धीरे धीरे ओवर द टाइम क्या होता है, चीज़ें बदलती रहती है, चेंज होती रहती है और थोड़ी बेटर भी होती जाती है। अब इसके लिए जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने बैलेंस्ड ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के कुछ ऑब्जेक्टिव्स रखे थे। पहला क्या था, पहला गवर्नमेंट ने बोला कि जो बैकवर्ड रीजन्स होंगे ना उनको हम प्रायोरिटाइज करेंगे, उसको प्रायोरिटी बेसिस के हम उनको फंड्स देंगे। जो सेंट्रल गवर्नमेंट की इन्वेस्टमेंट होगी वो बैकवर्ड रीजन्स में प्रायोरिटी बेसिस पे होगी। अब रीजनल डेवलपमेंट जो हो रही है, रीजनल ग्रोथ हो रही है, वो भी तो बैलेंस नहीं हो रही ना, रीजन वाइज भी तो कोई स्टेट की डेवलपमेंट अच्छी हो रही है, किसी स्टेट में ग्रोथ अच्छी है, किसी स्टेट की ग्रोथ डेवलपमेंट अच्छी नहीं है। तो अब इस, इस चीज़ को टैकल करने के लिए गवर्नमेंट ने बोला कि जो बैकवर्ड रीजन्स है उसको हम प्रायोरिटाइज करेंगे, वहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट इन्वेस्ट करेगी। तो अब इसके लिए एक डिफरेंशियल डेवलपमेंट स्ट्रेटेजी बनाई गई टेंथ प्लान में, जो टेंथ प्लान सेंट्रल लेवल पे बना था। तो इस स्ट्रेटेजी में इन्होंने क्या बोला, इस स्ट्रेटेजी में इन्होंने बोला कि हम अलग-अलग स्टेट्स को अलग-अलग स्ट्रेटेजी से टैकल करेंगे। ऐसे नहीं है कि हर स्टेट में हम सेम स्ट्रेटेजी से काम करेंगे, नहीं, हम हर स्टेट को अलग-अलग स्ट्रेटेजी के हिसाब से टैकल करेंगे। अब इससे क्या है, इससे क्या होगा कि जो स्टेट्स को फंड्स की ज़्यादा ज़रूरत है उन स्टेट्स को फंड हम प्रायोरिटी बेसिस पे एलोकेट करेंगे, सेंटर वहाँ पे प्लान्ड डेवलपमेंट करेगा। अब इसमें हम पॉलिटिकल पार्टीज के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है, सेंटर में चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, हम प्रायोरिटी बेसिस पे जो नीडी स्टेट्स है उनको फंड्स देंगे, वहाँ पे डेवलपमेंट का काम करेंगे। अब यहाँ से क्या पता चलता है, यहाँ से पॉलिटिकल मैच्योरिटी का पता चलता है। अगर सच में ऐसा जो ये बोल रहे हैं ऐसी डेवलपमेंट हो तो इससे पता चलता है कि पॉलिटिकली अब जो हमारी सरकारें हैं वो मैच्योर हो चुकी है, वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के इशू को लेकर अब सीरियस है। अब वो सीरियसली चाहती है हमारी सरकारें कि हमारी कंट्री में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। सेकंड इन्होंने क्या बोला, सेकेंडली इन्होंने बोला कि हम एक कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रेटेजी लेकर आएंगे प्लानिंग के लिए, जो कि जो कंट्री में रीजनल इम्बैलेंस का जो मैटर चल रहा है उससे ये डील करेगी, जो हमारी कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रेटेजी होगी। लेकिन हुआ क्या, बीच में जो नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद की बात करें तो उस टाइम पे आ गए इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के चलते हुए जो प्लानिंग का नेचर था वो बिल्कुल ही चेंज हो गया। अब पहले क्या था, पहले इम्पेरेटिव प्लानिंग थी, तो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आने के बाद क्या हुआ, इंडिकेटिव प्लानिंग होनी शुरू हो गई हमारी कंट्री में। अब इम्पेरेटिव प्लानिंग क्या है, इंडिकेटिव प्लानिंग क्या है, ये दोनों मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आने के बाद क्या हुआ, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आने के बाद जो हमारी इकोनॉमी थी वो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड हो गई। अब जो फ्यूचर डेवलपमेंट होगी वो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट पे डिपेंड करती है। अब प्राइवेट सेक्टर जहाँ पे इन्वेस्ट करेगा तो वहीं पे डेवलपमेंट तो होएगी ना। अब जो प्राइवेट सेक्टर है वो काम करता है अपने प्रॉफिट के लिए, जहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को प्रॉफिट होगा वहाँ पे प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट करेगा। इसीलिए अब जो प्राइवेट सेक्टर आया उसने उन स्टेट्स में इन्वेस्ट करना शुरू किया जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी अच्छा है। अब इससे क्या हुआ, इससे जो स्टेट्स पहले थोड़ी अच्छी थी जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर था, थोड़ी डेवलप थी, वहाँ पे तो और डेवलपमेंट हो गई, लेकिन जो स्टेट्स पहले ही पीछे थी वो स्टेट और पीछे रह गई। ठीक है, जिन स्टेट्स की डेवलपमेंट हुई थी उसको तो प्राइवेट सेक्टर ने थोड़ा और बूस्ट करा, जहाँ पे ऑलरेडी इंफ्रास्ट्रक्चर था वहाँ पे प्राइवेट सेक्टर आया, उसने थोड़ा बहुत पैसा खर्च किया, थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर भी इम्प्रूव किया, तो वो स्टेट की डेवलपमेंट अच्छी हो गई। लेकिन जिस स्टेट में पहले ही इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था तो वो स्टेट अभी भी पीछे की पीछे ही रह गई। इससे क्या हुआ, इससे जो इम्बैलेंस्ड ग्रोथ थी ना वो और ज़्यादा बढ़ रही, इससे जो इम्बैलेंस ग्रोथ का प्रोसेस था वो और ज़्यादा एक्सेलरेट होने लगा। तो इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए हमारी जो सेंटर की सरकार थी उसने बोला कि अब हम उन स्टेट्स को प्रमोट करेंगे जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है, अब हम उन स्टेट्स में इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना शुरू करेंगे सो that कि हम इस प्रॉब्लम को टैकल कर सके। अब जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का काम करने का तरीका धीरे-धीरे होता है। चलो एटलीस्ट प्रोसेस स्लो था, लेकिन गवर्नमेंट ने इशू को एड्रेस तो किया, इस पे सोचना तो शुरू किया, धीरे-धीरे इस पे काम करना तो शुरू करा, तो इससे थोड़े फिर रिजल्ट्स भी देखने को मिले, राइट। फिर नेक्स्ट आता है highly centralised nature of planning. अब 1950s में जब प्लानिंग का प्रोसेस शुरू हुआ था तो उसी टाइम पे हमारा जो मेजर गोल था, हमारी गवर्नमेंट का जो मेजर गोल था वो था decentralising the process of planning. कि जो प्लानिंग का प्रोसेस होगा वो डिसेंट्रलाइज्ड होगा, जो हमारी कंट्री में प्लानिंग होगी वो डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग होगी, मतलब कि लोकल लेवल तक की भी प्लानिंग होगी, लोकल लेवल तक सारे प्लान्स बनाए जाएँगे। बट नेहरू जी के बाद क्या हुआ, जो प्लान्स बनने लगे वो थोड़े सेंट्रलाइज्ड होकर बनाने लगे, जो प्लानिंग का प्रोसेस था वो सेंट्रलाइज्ड हो गया। नो डाउट उसके बाद नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल सेटअप करी गई, मल्टी लेवल डेवलपमेंट प्लानिंग भी सेटअप की गई, लेकिन जो मल्टी लेवल प्लानिंग थी वो टोटली फेल हो चुकी थी, उसने काम किया ही नहीं। तो जो प्लानिंग का प्रोसेस था वो सेंट्रलाइज्ड था, सेंट्रल लेवल पे प्लानिंग हो रही थी, तो इसीलिए प्लानिंग के प्रोसेस को यहाँ पे क्रिटिसाइज करना शुरू किया गया।
फिर मिड नाइनटीन एटीज़ के बाद में जो हमारी सेंटर की सरकार थी उसका माइंडसेट थोड़ा चेंज हुआ। उनको लगा कि भी अब जो प्लानिंग है ना, अगर प्लानिंग को अच्छे तरीके से करना है, ढंग से करना है, तो प्लानिंग में डिसेंट्रलाइजेशन की बहुत ज़रूरत है, प्लानिंग को डिसेंट्रलाइज करने की ज़रूरत है। इसीलिए अर्ली नाइनटीन नाइन्टीज़ में फिर दो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स करी गई थी, सेवेंटी थर्ड एंड सेवेंटी फोर्थ, जिससे जो प्लानिंग का प्रोसेस था उसको डिसेंट्रलाइज किया गया, जो लोकल बॉडीज थी उनको थोड़ी पावर दी गई, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स दी गई। अब इससे क्या होगा, इसके बाद नाइनटीन नाइंटीज़, 1992 में ये अमेंडमेंट्स हुई थी, 93 में ये जो अमेंडमेंट्स हुई थी उनको इम्प्लीमेंट किया गया। तो उसके बाद फिर जो प्लानिंग का एक नया ही एरा शुरू हुआ था। अब इस टाइम पे जब नाइन्टी थर्ड, सॉरी, 93 में जब इनको अमेंडमेंट्स को इम्प्लीमेंट किया गया तो उस टाइम पे लोकल बॉडीज को हमने ताकत तो दे दी, लेकिन उनको प्रॉपर फाइनेंशियल प्रोविजंस नहीं दिए गए। अब जब तक उनके पास फाइनेंशियल प्रोविजंस नहीं आएंगे तब तक वो काम कैसे करेगी। तो इसीलिए फिर उस टाइम पे एक्सपर्ट्स ने बोला कि अगर हम लोकल बॉडीज़ को फाइनेंशियल प्रोविजंस दे दें, जब लोकल बॉडीज़ के पास प्रॉपर फाइनेंशियल ऑटोनॉमी आ जाएगी तो उस टाइम पे जो डिसेंट्रलाइजेशन का प्रोसेस होगा, जो डिसेंट्रलाइज प्लानिंग होगी, वो बहुत अच्छे तरीके से होगी, वो एक नई डायरेक्शन से शुरू होगी, वो एक उनको एक नई डायरेक्शन मिलेगी जो हमारे प्लानिंग का प्रोसेस है आफ्टर the decentralisation, जब हम लोकल बॉडीज़ को फाइनेंशियल ऑटोनॉमी दे देंगे। अब जब तक लोकल बॉडीज़ के हाथ में पैसा नहीं आएगा तब तक लोकल बॉडीज़ भी क्या ही डेवलपमेंट कर लेगी, क्या ही ग्रोथ कर लेगी। तो जो टेंथ प्लान था, टेंथ प्लान में जो प्लानिंग प्रोसेस था उस पर थोड़ा, अ, जो था इम्फेसाइज करा गया टेंथ प्लान में भी। टेंथ प्लान में इन्होंने स्टेट्स को भी अब इंक्लूड करा, जो नेशनल लेवल पे प्लानिंग हो रही थी उसमें स्टेट्स को भी पार्टिसिपेट करा। फिर इसके बाद जो अपकमिंग आगे के जो प्लान्स आए, फिर इलेवेंथ प्लान आया, ट्वेल्थ प्लान आया, तो इन प्लान्स में भी फिर इन्होंने जो स्टेट्स था उनको प्रॉपर पार्टिसिपेशन दी, राइट। फिर नेक्स्ट है loop sided employment strategy. India में जो स्टार्टिंग में प्लानिंग थी वो कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ के फेवर में हो रही थी। मतलब कि जो सेकंड प्लान के बाद की अगर हम बात करें तो उस टाइम पे जो प्लानिंग हो रही थी वो towards the capital intensive industries की तरफ हो रही थी। कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री में क्या हो रहा था, जहाँ से हमें एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल रहा था, एम्प्लॉयमेंट जनरेट नहीं कर रही थी ये वाली इंडस्ट्रीज। अब इंडिया में होना क्या चाहिए था उस टाइम पे, इंडिया में हमें लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्री पे ध्यान देना चाहिए था, क्योंकि अब इंडिया में उस टाइम पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत था, गरीबी बहुत थी, इसीलिए इंडिया में एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत थी। इसीलिए इन्होंने बोला कि उस टाइम पे इंडिया में ज़रूरत थी लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ की, लेकिन हो क्या रहा था इंडिया में कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्रीज़ को फेवर किया जा रहा था, उस पर जोर दिया जा रहा था। अब उसके बाद फिर 1990s के बाद इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बाद जो प्लानिंग का प्रोसेस था वो बिल्कुल ही चेंज हो गया। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आने के बाद हमने एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट करा और साथ ही साथ जो एग्रो इंडस्ट्रीज थी या एग्रो एक्सपोर्ट्स थे उसको हमने इंफेसाइज करा सो that कि हमें क्वालिटी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ मिल सके। अब एग्रीकल्चर सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट तो है ही ना, तो इसीलिए इन्होंने फिर एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट करा सो that कि हमें एम्प्लॉयमेंट भी मिल सके और साथ ही साथ फूड सिक्योरिटी भी मिल सके। और पहले जो हमारा एम्फेसाइज था वो था वेज एम्प्लॉयमेंट पे कि ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना है। उसके बाद फिर हम शिफ्ट कर गए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट पे। फिर हमने बोला कि नहीं, अब सेल्फ एम्प्लॉयड होना है, अब वेज एम्प्लॉयमेंट पे नहीं टिकना है। फिर नेक्स्ट आता है एक्सेसिव एम्फेसिस ऑन पीएसयूज। अब स्टार्टिंग में जब प्लानिंग का प्रोसेस शुरू हुआ था तो उस टाइम पे एम्फेसाइज किया जाता था पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को। गवर्नमेंट ने जितने भी मेजर सेक्टर्स थे उनको अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो जितने भी मेजर सेक्टर्स थे लाइक इलेक्ट्रिसिटी हो गया या कोर इंडस्ट्रीज थी, वो सारी की सारी अब गवर्नमेंट के अंडर आती थी, पब्लिक सेक्टर में आ गई थी। तो वो आती थी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में। अब इसमें हुआ क्या, इसमें अब कुछ सेक्टर्स ऐसे हो गए जिसमें स्टेट की मोनोपोली हो गई, कुछ ऐसे एरियाज हो गए जहां पर स्टेट की मोनोपोली चलती रही बहुत ज़्यादा टाइम पीरियड तक। अब इससे हुआ क्या, इससे जो सेक्टर्स थे वो लॉस में चले गए। अब लॉस में क्यों चले गए, क्योंकि डिमांड सप्लाई में गैप बहुत ज़्यादा आ गया। अब गवर्नमेंट सेक्टर है, प्रॉफिट के लिए काम नहीं करता, वो लोगों के वेलफेयर के लिए काम करता है। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स का मेन फोकस क्या था, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना, लोगों को वेलफेयर करना। अब इसीलिए जो पब्लिक सेक्टर था, स्टेट की मोनोपोली तो हो गई, लेकिन साथ ही साथ क्या हुआ, पब्लिक सेक्टर जो अंडरटेकिंग्स थी वो बहुत सारा लॉस में चलेगी। डिमांड सप्लाई गैप आ गया, डिमांड बढ़ रही थी लेकिन सप्लाई पीछे से कम हो रही थी। जो मेजर गुड्स एंड सर्विसेज थी पीएसयू प्रोड्यूस कर रही थी, उनमें डिमांड सप्लाई गैप बहुत आ गया था। लेकिन उसके बाद जब इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए तो उसके बाद फिर पॉलिसी बिल्कुल चेंज हो गई। पॉलिसी चेंज कैसे हुई, जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थे उन्होंने डिसइन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर दी। डिस डिसइन्वेस्टमेंट होएगी तो बीच में प्राइवेट सेक्टर आ जाएगा। अब जो पब्लिक सेक्टर के कुछ शेयर्स थे वो प्राइवेट सेक्टर के पास आ गए, तो इसीलिए फिर प्राइवेट सेक्टर के आने से फिर कुछ बाद में मार्केट रिफॉर्म्स भी देखने को मिले, राइट। फिर नेक्स्ट आता है एग्रीकल्चर ओवरशैडोड बाय इंडस्ट्री।
अब हुआ क्या, अब स्टार्टिंग में जब प्लानिंग का प्रोसेस हमने शुरू करा था उस टाइम पे हमने इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस करा था कि हम इंडस्ट्री को डेवलप करेंगे। हमने जो प्राइम मूविंग फोर्स चूज़ किया था वो भी इंडस्ट्री को ही चूज़ किया था। तो उस टाइम पे फिर इससे हुआ क्या, इससे जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर था ना वो बहुत ही बैडली इफेक्ट हुआ था। नो डाउट हमारे जो फाइव ईयर प्लान्स थे उसमें हमने एग्रीकल्चर को प्रायोरिटी दी थी, एग्रीकल्चर को भी हाईलाइट किया था, बट जो इंडस्ट्रियल सेक्टर था, जो पीएसयूज थे वो ज़्यादा ग्लोरीफाई हो रहे थे। एग्रीकल्चर पे फिर भी इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया। जो एग्रीकल्चर सेक्टर था उसमें जो रिसोर्सेज थे वो बहुत स्कार्स रिसोर्स थे, जिससे क्या हुआ, जिससे हमारी कंट्री में फूड इनसिक्योरिटी हो गई। इवन कि आज की डेट में भी हमारी कंट्री में बहुत ज़्यादा फूड इनसिक्योरिटी है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको खाने के लिए खाना भी नहीं मिलता, भूखे ही सोते हैं और भूख की वजह से बहुत सारे लोगों की डेथ भी होती है आज की डेट में भी। अब होता क्या है, अब बहुत सारे इंडिया के जो लोग हैं ना वो एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है फॉर their livelihood आज की डेट में भी। मतलब कि 58.2% जो हमारे लोग हैं ना वो एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है for their livelihood and income. अब अगर एग्रीकल्चर सेक्टर हमारा अच्छा नहीं होगा, डेवलप नहीं होगा, तो उससे क्या होगा, उससे लोगों की परचेजिंग पावर इंक्रीज नहीं होगी। अगर लोगों की परचेजिंग पावर इंक्रीज नहीं होगी तो उससे क्या होगा, उससे मार्केट फेलियर की सिचुएशन आ जाएगी। अब देखो होता क्या है, अब लोगों के पास पैसा होगा तभी तो वो मार्केट में जाएंगे ना, मार्केट से कुछ खरीदेंगे। अब लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा तो वो मार्केट में क्या ही खरीदेंगे, मार्केट खाली रहेगी। मार्केट खाली हो जाएगी तो मार्केट फेलियर की सिचुएशन आ जाएगी। इवन कि आज की डेट में भी जो मार्केट फेलियर की सिचुएशन है वो इंडस्ट्रियल ग्रोथ को बहुत ही बैडली इफेक्ट करती है। अब अगर मार्केट फेलियर की सिचुएशन आ जाएगी तो ऐसी सिचुएशन में इंडस्ट्रियल ग्रोथ का भी कोई फ़ायदा नहीं है। जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ है वो एग्रीकल्चरल ग्रोथ पे ही डिपेंडेंट है। एग्रीकल्चर की ग्रोथ होगी तभी इंडस्ट्रियल ग्रोथ का कोई फायदा है। अब जो टेंथ प्लान आया था तो टेंथ प्लान में फिर एग्रीकल्चर को इन्होंने थोड़ा सा इंपॉर्टेंस दिया था। एग्रीकल्चर को ये एज अ कोर एलिमेंट लेकर चले थे डेवलपमेंट का। तो इस प्लान में इन्होंने अपनी जो स्ट्रेटेजी थी वो थोड़ी चेंज करी थी। अब जो इंडस्ट्रीज थी, अब इंडस्ट्रीज तो फिर भी थोड़ी सी अच्छी थी, सस्टेन कर रही थी, बट जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर था ना वो बहुत ही पीछे रह चुका था। एग्रीकल्चर सेक्टर पे स्पेशल ध्यान देने की ज़रूरत थी, एग्रीकल्चर सेक्टर को प्रमोट करने की ज़रूरत थी, सो that कि ग्लोबलाइजेशन के टाइम पे जो लोग हैं उनको एग्रीकल्चर सेक्टर से बेनिफिट मिल सके।
फिर नेक्स्ट आता है फॉल्टी इंडस्ट्रियल लोकेशन पॉलिसी। अब कोई भी इंडस्ट्री अगर कहीं पे सेटअप करनी है तो उसके लिए कुछ हमें एलिमेंट्स ध्यान में रखने पड़ते हैं, कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती है। जैसे कि रॉ मटेरियल आ गया, हम इंडस्ट्री कहाँ पे सेटअप करेंगे, यहाँ पे रॉ मटेरियल इजीली अवेलेबल होगा, यहाँ पे पास में मार्केट होगी, चीपर लेबर अवेलेबल होगी, ट्रांसपोर्टेशन थोड़ा अच्छा होगा और कम्युनिकेशन भी अच्छी हो, वहीं पे हम इंडस्ट्री सेटअप करेंगे ना। लेकिन इंडिया के केस में क्या हो रहा था, इंडिया के केस में जो हम इंडस्ट्रियल यूनिट सेटअप कर रहे थे वो कर रहे थे बैकवर्ड रीजन में। कंट्री के जो बैकवर्ड रीजन है वहां पे हम इंडस्ट्रियल यूनिट सेटअप कर रहे हैं, लाइक पीएसयूज। पीएसयूज बैकवर्ड रीजन में अगर सेटअप करेंगे तो क्या बैकवर्ड रीजन में हमें स्किल्ड लेबर मिल पाएगी, क्या बैकवर्ड रीजन में ट्रांसपोर्टेशन इजीली अवेलेबल होगी या मार्केट होगी? तो ये पॉसिबल नहीं है। रॉ मटेरियल हो सकता है, हो रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी वो हो सकती है, बट वो भी फिर वही है ना, रॉ मटेरियल हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, हो सकता है वहां पे कोई माइंस हो ही ना, ठीक है, रॉ मटेरियल हो ही ना, तो फिर बैकवर्ड रीजन में अगर आप इंडस्ट्री सेटअप करोगे तो इंडस्ट्री सेटअप करने से पहले जो इंडस्ट्री के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं वही नहीं होएगी, तो ऐसी जगह पे जो इंडस्ट्रियल लोकेशन की जो थ्योरी है वो फेल हो जाती है। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, गवर्नमेंट ने इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर तो बना दिया, पीएसयू सेटअप कर दिए, बट पीएसयू के लिए चाहिए स्किल्ड लेबर फोर्स। अब बैकवर्ड रीजन में अब इंडस्ट्री सेटअप कर रहे हो, पीएसयू बना रहे हो, तो क्या बैकवर्ड रीजन में स्किल्ड लेबर फोर्स मिलेगी? बैकवर्ड रीजन में स्किल्ड लेबर फोर्स तो नहीं होगी ना, लेबर फोर्स हो सकती है बट स्किल्ड लेबर फोर्स मिलना वहां पे पॉसिबल नहीं है। तो अभी गवर्नमेंट थोड़ी बहुत अपनी पॉलिसी चेंज कर रही है, लेकिन फिर भी अभी भी इंडस्ट्री सेटअप कर रही है, बट अभी गवर्नमेंट ने थोड़ी सी अपनी पॉलिसी चेंज करी है। अभी गवर्नमेंट ट्रेडिशनल एरियाज में जो इंडस्ट्रीज है वो कम ही सेटअप करती है, पीएसयूज हार्डली सेटअप करती है ट्रेडिशनल एरियाज में। अभी गवर्नमेंट फिर भी थोड़ा ध्यान रखने लगी है। फिर नेक्स्ट आता है रॉन्ग फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी। अब जो हमारी जो कैपिटल इंटेंसिव हम प्लान्स तो बना लेते थे, बट उसको सपोर्ट करने के लिए हमें चाहिए थे रिसोर्सेस। अब रिसोर्सेस को मोबिलाइज करना हमारी गवर्नमेंट के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज हो जाता था उस टाइम पे। अब प्लान को अगर सपोर्ट करना है, प्लान को उस टाइम पे जो प्लान्स बनते थे उसको सपोर्ट करने के लिए हमारी गवर्नमेंट हर एक एफर्ट अपना लगा देती थी। गवर्नमेंट अब प्लान्स को सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे complex and liberal tax structure बनाए, उन्होंने बैंक्स को नेशनलाइज करा, 1969 में नेशनलाइजेशन का प्रोसेस शुरू करा था, तो उस टाइम पे गवर्नमेंट ने 14 मेजर बैंक्स को नेशनलाइज कर दिया था। अब अल्टीमेटली हुआ क्या इन सब चीज़ों से, अब गवर्नमेंट ने प्लान्स बनाए, प्लान्स को जो टारगेट्स रखे थे उनको फुलफिल करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, अपनी पॉलिसी चेंज कर ली जी, ठीक है, हम बैंक्स को नेशनलाइज कर लेंगे, टैक्स जो है वो कॉम्प्लेक्स टैक्स स्ट्रक्चर कर देंगे, लिबरल कर देंगे। तो इससे क्या हुआ, इससे टैक्स इवेजन शुरू हो गया, टैक्स की चोरी होनी शुरू हो गई।
पैरेलल इकोनॉमी सेटअप ही नहीं हो पाई। तो इससे हुआ गया, इससे जो प्राइवेट सेक्टर था, प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा ही नहीं था, प्राइवेट सेक्टर ही नहीं आएगा तो पैरेलल इकोनॉमी कहाँ से आएगी। तो ये इंडिया के लिए एक सबसे बड़ा बैन था, सबसे बड़ा श्राप था, जिससे कि इंडिया की जो डेवलपमेंट थी वो अच्छे से हो नहीं पा रही थी। तो यहाँ पे जो इंडिया की जो फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी थी वो गलत थी। अब ऊपर से गवर्नमेंट ने क्या किया, ऊपर से गवर्नमेंट ने सब्सिडीज बढ़ानी शुरू कर दी, सैलरीज बढ़ा दी, ठीक है, सब्सिडीज बढ़ा, बढ़ा दी, सैलरीज बढ़ा दी, सो that कि लोगों के पास पैसा आ जाए। तो इससे क्या हुआ, इससे गवर्नमेंट के जो नॉन, नॉन प्लान एक्सपेंडिचर थे वो बढ़ गए और ऊपर से इंटरेस्ट बर्डन बढ़ता जा रहा था। जो गवर्नमेंट ने पैसा उठाया हुआ था तो उससे इंटरेस्ट बढ़ रहा था, इंटरेस्ट बर्डन भी बढ़ रहा था, नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर पे खर्चा ज़्यादा हो रहा था, प्लान्ड एक्सपेंडिचर के लिए गवर्नमेंट के पास फंड्स ही नहीं बचते थे। प्लान्ड एक्सपेंडिचर तो डेवलपमेंटल एक्सपेंसेस होते हैं ना, जो कंट्री की डेवलपमेंट के लिए हम खर्चे करते हैं, तो उसके लिए तो गवर्नमेंट के पास फंड्स ही नहीं बचते थे। सारे फंड्स कोई सब्सिडीज में चले जाते थे, कुछ सैलरीज में चले जाते थे, कुछ नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर में चले जाते थे। तो उसके बाद फिर जब रिफॉर्म्स वाला इरा आया नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए, फिर उस टाइम पे गवर्नमेंट को लगा कि अभी फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी पे ध्यान देने की ज़रूरत है, फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी को अच्छा बनाने की ज़रूरत है। तो इसके लिए फिर गवर्नमेंट टैक्स रिफॉर्म्स लेकर आई, फाइनेंशियल रिफॉर्म्स लेकर आई, सो that कि जो आने वाले सालों में फिस्कल कंसोलिडेशन है वो हमारी अच्छे से काम कर सके। फिर लास्ट आता है पोलिटिसाइजेशन ऑफ प्लानिंग प्रोसेस। अब किसी भी डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल सिस्टम में एक जो इशू है वो मेजर रहता है, वो क्या है कि जो सोशो पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस है ना उसमें पॉलिटिक्स आ जाती है। कोई भी जो काम करना होता है उसमें पॉलिटिक्स आ जाती है। तो जो पॉलिटिक्स है इंडिया के केस में भी सेम वैसा ही हुआ। इंडिया की जो पॉलिटिक्स है लेसर मैच्योर्ड डेमोक्रेसीज है इंडिया में, ठीक है, जो पॉलिटिक्स है वो हर जगह आ जाती है, बीच में आ जाती है। तो इंडिया में क्या होता है, इंडिया में जो प्लानिंग का प्रोसेस है, ठीक है, प्लानिंग का, अब इकोनॉमिक प्लानिंग हो रही है, इकोनॉमिक इवन के इकोनॉमिक प्लानिंग में भी बहुत सारी पॉलिटिसाइजेशन हो रही है। फॉर एग्जाम्पल, अब जब इकोनॉमिक प्लानिंग हो रही है, अब इकोनॉमिक प्लानिंग में हमें क्या चाहिए, रीजनली बैलेंस्ड ग्रोथ चाहिए ना इकोनॉमिक प्लानिंग के लिए, कि हर रीजन की बैलेंस्ड ग्रोथ हो। बट होता क्या है, बीच में आ जाता है पॉलिटिकल इंटरेस्ट सेंटर का, ठीक है, सेंटर में सरकार कोई और बैठी है, स्टेट में सरकार और है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे इम्बैलेंस्ड ग्रोथ होती है। अब जो गवर्नमेंट है सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट अलग हो जाती है, स्टेट में गवर्नमेंट अलग हो जाती है, जिसके चलते हुए जो सेंटर है वो फंड्स कहाँ पे देती है, वो फंड्स उसी स्टेट को देती है जिस स्टेट में जो सेंटर वाली सरकार है वही वाली सरकार होती है। इवन के आज की डेट में भी सेम यही जो है वो चल रहा है, प्लानिंग के प्रोसेस को यहीं पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि प्लानिंग के प्रोसेस में कि पॉलिटिसाइजेशन बहुत ज़्यादा हो रही है। अब जो सरकारें हैं वो अपने हिसाब से काम चला रही है।
अगर सेंटर में बीजेपी है, अगर किसी स्टेट में कांग्रेस है तो बीजेपी वाले कांग्रेस वालों को पैसा नहीं देते। अगर सेंटर में कांग्रेस है, स्टेट में बीजेपी है, तो भी फिर सेम वही प्रोसेस चलता है कि जब सरकारें अलग-अलग हो जाती है तो उस केस में फिर जो ग्रोथ है वो बैलेंस्ड ग्रोथ नहीं रहती, वो इम्बैलेंस्ड ग्रोथ हो जाती है, right. So this is all about today. Next हम करेंगे इंक्लूसिव ग्रोथ। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye bye and have a nice day.